पश्चिम चंपारण जिले की चंद्रावत नदी का अस्तित्व खतरे में है। जल संरक्षण के लिए बिहार सरकार से लेकर केंद्र सरकार तमाम अभियान चला रही है, लेकिन इस तरह की दूरदर्शिता का परिचय सत्रहवीं शताब्दी में बेतिया के राजा गज सिंह ने दिया था। उन्होंने व्यापारिक कार्यों को बढ़ावा देने के लिए गंडक से चंद्रावत नदी को जोड़ने का काम किया था। आज इस चंद्रावत नदी का अस्तित्व खतरे में है। अतिक्रमण और गंदगी के कारण इस नदी ने लगभग अपना दम तोड़ दिया है। बेतिया की महारानी चंद्रावत के नाम से इस नदी का नाम चंद्रावत नदी रखा गया था। बेतिया राजशाही भवन से मात्र कुछ दूरी पर पथरी घाट का निर्माण कराया गया था, जो जलमार्ग का उस वक्त का बड़ा केंद्र बन चुका था। गंडक के जरिए विभिन्न जगहों से लाए गए सामान यहाँ उतारे जाते थे। ढाका से मलमल के कपड़े, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से पत्थर लाया जाता था। इंग्लैंड से कोलकाता बंदरगाह के रास्ते जहाज से गंगा फिर गंडक के रास्ते लोहा लाया जाता था। करीब 250 सालों तक इस जल मार्ग का उपयोग किया गया। मिर्जापुर से आए पत्थरों का इस्तेमाल बेतिया राज के द्वारा बनाए गए मंदिरों में भी किया गया है। नदी के हिस्से को अतिक्रमण कर उस पर बड़े बड़े आलीशान मकान बनाए गए हैं। जनप्रतिनिधियों से लेकर लोकसभा और विधानसभा में भी सवाल उठाए गए, लेकिन अब तक चंद्रावत नदी से अतिक्रमण नहीं हटा और ना ही इसकी सफाई हुई। व्यवसाय के नाम से जानने वाली यह नदी अब नाले में तब्दील हो गई है। अब यह खुद अपने अस्तित्व को बचाने की गुहार लगा रही है। जल संसाधन समिति के सभापति सह स्थानीय सांसद संजय जायसवाल ने कहा कि बड़े दुख की बात है, चंद्रावत नदी का अस्तित्व खतरे में है। इसके लिए राज्य सरकार और जिला प्रशासन दोषी है, क्योंकि सड़क, नदी और नाला इन तीनों पर कभी भी अतिक्रमण नहीं होना चाहिए।
बहुत ही दुखद स्थिति है। विगत पाँच वर्षों से मैं ही अपने जल संसाधन समिति के चेयरमैन के नाते चंद्रावत नदी को नमामि गंगे प्रोजेक्ट में लाया हूँ। लेकिन अतिक्रमण हटाना राज्य सरकार का और जिला प्रशासन का कार्य है। बार बार हम कह रहे हैं कि नदी, नाले और सड़क तीन स्थानों पर अतिक्रमण बिल्कुल नहीं होना चाहिए। दुखद बात है कि अभी भी प्रशासन यह संज्ञान नहीं ले रहा है कि नदी अगर समाप्त हो जाएगी तो हमारी सभ्यता भी समाप्त हो जाएगी।